नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 19 सितंबर के Daily Current Affairs डिस्कशन में आपका स्वागत है। आज की सारी इंपॉर्टेंट Burning News आपको बताऊंगा। थोड़ा जल्दी में हूं तो जल्दी मैं आज के इस डिस्कशन को खत्म करूंगा। सबसे पहली news, 10 patrolling points in eastern Ladakh blocked by Chinese. देखिए एक रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट ये बोल रही है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास ईस्टर्न लद्दाख में 10 पेट्रोलिंग पॉइंट्स को चाइनीज ट्रूप्स ने ब्लॉक किया है। अगर बात की जाए तो देखिए काराकोरम रेंज से लेके चुमार तक टोटल 65 पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अलोंग। पेट्रोलिंग पॉइंट्स क्या होते हैं? पेट्रोलिंग पॉइंट्स होते हैं एंड पॉइंट्स। जैसे कि फॉर एग्जांपल इंडिया का बेस कैंप है यहाँ पे और चाइना का बेस कैंप है कहीं यहाँ पे, तो एक पेट्रोलिंग पॉइंट यहाँ होगा, एक पेट्रोलिंग पॉइंट यहाँ होगा। मोस्ट प्रॉब्ली ये पेट्रोलिंग पॉइंट चाइनीज ट्रूप्स का होगा और ये वाला पेट्रोलिंग पॉइंट इंडियन ट्रूप्स का होगा। शुरुआत में इंडियन ट्रूप्स अपने बेस कैंप से यहाँ तक की पेट्रोलिंग करते थे और वापस बेस कैंप में चले जाते थे। तो ऐसे 10 पेट्रोलिंग पॉइंट्स को चाइनीज ट्रूप्स ने इंडियन ट्रूप्स के लिए ब्लॉक कर दिया। ये है 9, 10, 11, 12, 12A, 13, 14, 15, 17, 17A। Depsang plain से लेके पैंगोंग सो तक ये पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं। इन पेट्रोलिंग पॉइंट्स पे इंडियन पेट्रोलिंग को, इंडियन ट्रूप्स के एक्सेस को चाइनीज तरफ से ब्लॉक कर दिया गया है। डिसएंगेजमेंट की बात चल रही है, चाइना की तरफ से कुछ भी कंक्रीट स्टेटमेंट इसमें आ नहीं रहा है। देखते हैं आगे आने वाले समय में क्या होता है। चैप्टर 3 में ये आपको काम आएगा। फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक स्टेटमेंट निकल के आ रहा है कि media should not target minorities. देखिए रिसेंटली सुदर्शन टीवी पे बिंदास बोल करके एक प्रोग्राम चल रहा था जिसमें यूपीएससी जिहाद की बात होती थी। यहाँ पे कुछ फाउंडेशंस हैं जैसे ज़कात फाउंडेशंस। इन ज़कात फाउंडेशंस पे ये इल्जाम लगाया जा रहा था कि ये ज़कात फाउंडेशंस वो मुस्लिम मेंबर्स जिनके टेरर ग्रुप्स के साथ रिलेशंस हैं, उन मुस्लिम मेंबर्स को पढ़ा लिखा के यूपीएससी की यूजफुल और की पोस्ट में रिक्रूट कराने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरीके की बातें कर रहे थे, मुस्लिम कम्युनिटी को विलीफाई करने वाली बात है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने मीडिया के ऊपर एक मॉरल स्टेटमेंट इशू करते हुए कहा है कि हम सबने देखा था कि इमरजेंसी के दौरान क्या हुआ। ये जरूरी है कि हम अपने माइनॉरिटीज की ह्यूमन डिग्निटी का ध्यान रखें और as a court supreme court की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एक फ्री फ्लो ऑफ आइडियाज रहे। ये जरूरी है कि हम अपनी नेशनल सिक्योरिटी में जो कुछ भी जरूरी है वो करें, लेकिन फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे एक रिलीजियस माइनॉरिटी को सीधे-सीधे विलीफाई करना और टारगेट करना ये सही नहीं है। और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो ये चीज़ आपको काम आएगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत समय से ये चीज़ न्यूज़ में चल रही है, पिछले 4-5 दिन से तो चल ही रही है। रोज जो जो भी अपडेट आते हैं इस चीज़ से रिलेटेड मैं आपको देता हूँ। फिर नेक्स्ट न्यूज़ है, Gorkhas laud Meghalaya CM for supporting statehood. यहाँ पे एक नई स्टेट की डिमांड हो रही है। देखिए मेघालय के चीफ मिनिस्टर कोनराड के संगमा ने बोला है कि एक सेपरेट गोरखा लैंड बनाना चाहिए। अभी जब सेपरेट गोरखा लैंड बनाने की बातचीत करी गई तो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है भारतीय गोरखा परिषद। इस ऑर्गेनाइजेशन ने।
काफी तारीफ की है मेघालय के चीफ मिनिस्टर संगमा साहब के इस स्टेप की। देखिए 4 सितंबर को संगमा साहब ने एक लेटर लिखा union home minister Amit Shah ji को, और उन्होंने बोला कि देखिए गोरखास ने हमारे देश की सिक्योरिटी में बहुत मेजर रोल प्ले किया है, इसलिए उनको उनका एक होमलैंड मिलना चाहिए, एक वास भूमि मिलना चाहिए। ये एक जस्ट और लेजिटिमेट डिमांड है, ठीक है ना। अभी देखिए गोरखास के इशू को लेके बहुत सी पॉलिटिक्स चल रही है। आपको पता है कि नेपाल में, नेपाल के गोरखास को इंडियन आर्मी में रिक्रूट किया जाता था, तो नेपाल के अंदर से आवाज़ें उठ रही थी कि नेपाल के गोरखास को इंडियन आर्मी में ना भेजा जाए ताकि वो जाके बॉर्डर पे चाइना से लड़ें। तो यहाँ पे जो इंडिया में गोरखास रह रहे हैं उन गोरखास के लिए अलग से स्टेट बनाने की बातचीत करी जा रही है, गोरखालैंड जिसको बोला जाएगा। इस डिमांड को मेघालय के चीफ मिनिस्टर ने एग्री दिया है। इस मैप में ये गोरखास कहाँ पे सेटल है ये आपको नजर आ रहा है। तो आसाम के एक बड़े इलाके में, मेघालय के एक बड़े इलाके में और वेस्ट बंगाल के एक बड़े इलाके में ये गोरखास सेटल्ड हैं। तो इन सारे इलाकों को मिला के गोरखालैंड बनाने की बात कही जा रही है। यहाँ पे मिस्टर के संगमा ने इस रिक्वेस्ट को मानते हुए एक लेटर लिखा है अमित शाह जी को। अभी देखिए इसके बाद क्या इस पे निकल के आता है। Bharatiya Gorkha Parishad, this is the highest body of Gorkhas in India. Okay, तो ये एक न्यूज़ है, ये न्यूज़ मैंने आपको बता दी, जनरल स्टडीज पेपर थ्री में काम आएगी। ऐसी छोटी-छोटी न्यूज़ जो भी इंपॉर्टेंट होती हैं वो मैं आपको बताता रहता हूँ। केरला से एक न्यूज़ निकल के आ रही है। केरला के एक मिनिस्टर हैं जिसका नाम है के टी जलील। अभी ये state minister of higher education और वेलफेयर ऑफ माइनॉरिटीज के मिनिस्टर हैं केरला में। एक ऑफेंस हुआ था 2017 में और 2020 में। हुआ यह है दोस्तों कि देखिए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का जो कंसुलेट है तिरुवनंतपुरम, अभी गोल्ड स्मगलिंग के केस में भी ये न्यूज में था, अभी एक और चीज के केस में ये न्यूज में आया है। कहा जाता है कि भाई 18 टन पाम डेट्स का कंसाइनमेंट आया था और साढ़े चार टन कुरान का कंसाइनमेंट आया था, और ये consignment without payment of import duty India के अंदर घुस गया। अभी ये कंसाइनमेंट आया तो था यूएई की कंसुलेट के लिए, चूंकि यूएई की जो कंसुलेट इंडिया में काम करती है वो अपने जरूरत की चीजों को कस्टम ड्यूटी फ्री इंडिया के अंदर मंगा सकती है। लेकिन बोला जा रहा है कि यूएई की इस कंसुलेट ने पहले इन सामान को मंगाया बिना कस्टम ड्यूटी दिए हुए, और सामान को मंगाने के बाद इंडिया में लोगों को हैंडओवर कर दिया। अभी यहां पे जो कस्टम कमिश्नर हैं सुमित कुमार, ये बोल रहे हैं कि देखिए ये जो एग्जेम्पशन है कस्टम ड्यूटीज का, ये यूएई कंसुलेट के यूजेज के लिए है, यूएई के स्टाफ के लोगों के लिए है। और यहाँ पे यूएई के स्टाफ के लोग क्या कर रहे हैं कि ये सामान को मंगाते हैं ड्यूटी फ्री, और ड्यूटी फ्री सामान को क्लियर कराने के बाद वो स्टेट के लोगों को दे देते हैं। अभी स्टेट के लोगों को अगर आपको पाम डेट्स और कुरान देनी थी तो आपको कस्टम ड्यूटी पे करनी चाहिए थी, आपने कस्टम ड्यूटी पे नहीं करी तो यहां पे आपने फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के नॉर्म्स को वॉयलेट किया है।
और इसके लिए आपको सजा मिलना चाहिए। एक सीनियर ऑफिशियल है कस्टम्स डिपार्टमेंट के, उन्होंने ये बोला कि देखिए जो ड्यूटी एग्जेम्पशन दिया जाता है एक डिप्लोमेटिक मिशन को, ये कंडीशनल होता है, ये अनकंडीशनल नहीं है। तो अगर एक डिप्लोमेटिक मिशन ने ड्यूटी एग्जेम्पशन लिया और उसको अपने पर्सनल यूज में ना लेके दूसरे को दे दिया, मतलब उन्होंने कंडीशंस को वायलेट किया है। और जब वो कंडीशंस को वायलेट करेंगे तो जो कुछ भी उनको कह सकते हैं ना कि आ, मतलब प्रोटेक्शन मिली है डिफरेंट इंटरनेशनल कन्वेंशंस के हिसाब से, वो प्रोटेक्शन भी चली जाती है। तो कंसुलेट के ऑफिशियल्स के अगेंस्ट भी एक तरीके से इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, हालाँकि उनके खिलाफ कुछ एक्शन नहीं होगा। ज्यादा से ज्यादा ये हो सकता है कि कंसुलेट के जो ऑफिशियल्स गिल्टी पाए जाएँगे उनसे ये बोल दिया जाएगा कि आप देश छोड़ के चले जाइए। यूएई और इंडिया के रिलेशंस बहुत अच्छे हैं, तो इन छोटी मोटी चीजों की वजह से इंटरनेशनल रिलेशंस वायलेट नहीं होंगे। हालाँकि यूएई कंसुलेट अगर इस तरीके की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है तो वो गलत है। अगर कोई चीज आप इंडिया के अंदर इंपोर्ट कर रहे हो तो आपको उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी भरनी पड़ेगी। कंसुलेट्स केवल अपनी पर्सनल चीजों के लिए इंपोर्ट ड्यूटी माफ करा सकते हैं, वो अपने पर्सनल के नाम पे इंपोर्ट ड्यूटी माफ करा के स्टेट में दूसरे लोगों को बांटें जनरल कंजम्पशन के लिए, वो गलत है। आगे चलते हैं, National security plan for safe cyber space soon. देखिए एक कुकून करके टू डे की वर्चुअल इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई है on hacking and cyber security. इसको जॉइंटली ऑर्गेनाइज किया गया केरला पुलिस के द्वारा, society for the policing of cyber space के द्वारा and information security and research association के द्वारा। यहाँ पे जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोभाल जी, उन्होंने एक लेक्चर भी दिया है और उन्होंने बोला है कि हम लोग एक जल्दी ही एक नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी 2020 लॉन्च करेंगे ताकि इंडिया के अंदर एक सेफ, सिक्योर्ड, ट्रस्टेड और रेजिलिएंट साइबर स्पेस को लाया जा सके। डोभाल साहब ने कहा कि ये जो नई साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी होगी, this is aimed at bringing together all cyber security agencies for securing, strengthening and synergizing the cyber security ecosystem by closely associated with business, citizens and beyond. तो इसमें पैंडेमिक के दौरान जो भी मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई गई है, फेक न्यूज फैलाई गई है, सोशल मीडिया कैंपेन्स के थ्रू प्रोपोगंडा फैलाया गया है, इसको भी हम लोग काउंटर करेंगे। फिर उन्होंने बोला है phishing campaigns, Covid nineteen theme targeted banks, defence and critical infrastructure. देखिए कोविड नाइनटीन के दौरान बहुत से ऐसे फिशिंग कैंपेन्स चलाए गए, स्कैम वाली चीजें चलाई गई जिसने बैंक को टारगेट किया, डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट किया, लोगों को बेवकूफ बनाया, उल्टी सीधी स्कीमों में फंसा के, इन सब चीजों के अगेंस्ट एक प्रॉपर स्ट्रेटजी बनाई जाएगी इस 2020 की स्ट्रेटजी के थ्रू। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में काम आएगा। यहाँ पे एक बहुत की वर्ड है जिसको आप याद रखिएगा, नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी 2020। बात किसके द्वारा की गई है? कुकून। तो ये कुकून शब्द और नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी 2020, ये दो चीजें आप याद रखो तो इस आर्टिकल का ऑब्जेक्टिव पूरा हो जाएगा। आगे आने वाले समय में इस तरीके की न्यूज बार बार रिपीट होती है तो आपका रिवीजन भी होता रहेगा।
फिर bamboo shoots can be among the cheap immunity booster. 18 September को था World Bamboo Day. अभी जब 18 सितंबर को World Bamboo Day था तो यहाँ पे बातचीत करी गई कि जो बैम्बू शूट्स होती हैं बेसिकली एक तरीके की ग्रास होती हैं, लेकिन ये बहुत पोटेंट इम्यूनिटी बूस्टर्स हैं और चीपेस्ट इम्यूनिटी बूस्टर्स हैं। अगर आप बैम्बू की बात करोगे तो बैम्बू नॉर्थ ईस्ट में बहुत सी चीज़ों में इस्तेमाल की जाते हैं। बर्थ के समय पे भी बच्चे का पालना बैम्बू शूट से बनाया जाता है, डेथ के समय पे भी वहां पे जो अंतिम संस्कार होता है उसमें बैम्बू शूट्स का इस्तेमाल होता है। तो नॉर्थ ईस्ट की तो डेली लाइफ में बैम्बू शूट्स का, ये बैम्बू शूट्स का इस्तेमाल है। आप देखोगे बैम्बू को इस्तेमाल करके उसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज को यूज करके दवाइयां भी बना जा सकती हैं। तो यहां पे एक शब्द यूज किया गया न्यूट्रास्यूटिकल बैम्बू शूट्स। न्यूट्रास्यूटिकल का मतलब क्या होता है? फार्मास्यूटिकल समझते हैं ना, उसी तरीके से न्यूट्रास्यूटिकल मतलब मेडिसिनली और न्यूट्रिशनली फंक्शनल फूड्स। तो यहां पे बैम्बू शूट्स को मेडिसिनली और न्यूट्रिशनली फंक्शनल फूड्स बोला जा रहा है। ये एक ऐसी ग्रास है जो कि कभी-कभी एडिबल भी है मेडिसिन बनाने में और एक न्यूट्रिशन खाना को बनाने में काफी काम की है। फ्रेश बैम्बू शूट्स में 1.49 से लेकर 4.04% तक हमको प्रोटीन मिलता है। इनमें 17 एमिनो एसिड्स मिलते हैं जो जिसमें से 8 हमारी ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किसने बोला ये? श्याम विश्वनाथ जी ने, केरला फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर हैं। बात यह है दोस्तों कि जब भी कोई डे आता है, जैसे कि यहाँ पे World Bamboo Day आया है, तो उस चीज से रिलेटेड जो भी चीज न्यूज में है उसकी अच्छी अच्छी बातें न्यूज में छपने लगती हैं। जरूरी यह है कि इस प्लान को किस हद तक डेली फंक्शनिंग में आप आगे बढ़ाते हो। जैसे कि देश में एक नेशनल बैम्बू मिशन चल रहा है। नेशनल बैम्बू मिशन के अंदर आप देखोगे कि इंडिया में जो बैम्बू कल्टीवेशन है वो दुनिया में सबसे ज्यादा है। 13.96 मिलियन हेक्टेयर्स में इंडिया में बैम्बू कल्टीवेशन होता है। और जब बैम्बू डाइवर्सिटी की बात की जाती है तो India is second only to China. India में 136 स्पेशीज ऑफ बैम्बूज मिलती हैं। इंडिया का जो प्रोडक्शन है बैम्बू का वो 14.6 मिलियन टन्स का है एनुअल प्रोडक्शन, और 28,000 करोड़ से ज्यादा की इंडस्ट्री है ये 2017 से। अभी का जो लेटेस्ट डाटा है वो आना बाकी है। China sends fighters towards Taiwan. हुआ क्या है कि ताइवान में यूएस के एक बहुत बड़े official under secretary for economic affairs Keith Krach पहुंची। तो जब वो पहुंची तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे ताइवान को चाइना अपना हिस्सा मानता है। ताइवान बोलता है कि हम तो चाइना के हिस्से हैं नहीं, ताइवान यूएसए के रिलेशंस अच्छे हो रहे हैं। तो यूएसए का एक ऑफिशियल पहुंचा ताइवान। जैसे ही ये पहुंचा वैसे ही चाइना की तरफ से, चाइना की तरफ से जो मिलिट्री एक्टिविटी वो थोड़ी शुरू हो गई। तो 18 चाइनीज फाइटर्स को, बॉम्बर्स को डिप्लॉय कर दिया गया। तो जो Taiwan Strait है यानी पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना, देखिए अगर ये पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना और यहाँ ताइवान है तो इसके बीच में जो स्ट्रेट है इसके मिड लाइन के बाहर चाइनीज फोर्सेस नहीं जाएंगी और इधर ताइवान की फोर्सेस नहीं आएंगी। लेकिन आप यहाँ देखोगे चाइनीज फाइटर्स इसको क्रॉस करके इस तरफ गए ताइवान की साइड पे। तो यहाँ पे जो पीपल लिबरेशन आर्मी के स्पोक्समैन है वो क्या कर रहे हैं कि कोई भी पर्सन ताइवान जो कि हमारा चाइना का हिस्सा है अगर उसकी सोवरेनिटी को वायलेट करेगा तो हम उसको थ्वार्ट करेंगे, उसके अगेंस्ट उसको जवाब देंगे। तो इस तरीके की बातें शुरू हो गई। अगली न्यूज पे चलते हैं।
यूएस वी चैट और टिकटॉक को बैन करेगा, लेकिन ये जो बैन अनाउंस किया गया है थोड़ा अजीब सा बैन है, हाफ बैन है, पूरा बैन नहीं है। यूएस ने बोला है कि अब चाइनीज ऐप्स टिकटॉक और वी चैट को चाइना में डाउनलोड नहीं किया जा सकता। रीजन क्या दिया गया है? नेशनल सिक्योरिटी और अमेरिकन सिटीजन्स की डाटा प्राइवेसी, ठीक है ना। तो फिलहाल के लिए वी चैट को संडे को बैन कर दिया गया, यानी कि आज की डेट में, और टिकटॉक को 12 नवंबर को बैन किया जाएगा। अभी रिसेंटली एक डील हुई थी जहां पे ओरेकल ने टिकटॉक को ऑक्यूपाई किया। वो डील बहुत ज्यादा ग्लिची थी, उसके जो न्यूएंसेस थे वो सामने नहीं आए। जब ओरेकल से पूछा गया कि आप ये जो यूएस ऑपरेशंस ले रहे हैं टिकटॉक के, ये किस तरीके से ले रहे हैं, तो ओरेकल ने स्टेटमेंट दिया था कि देखिए हम कोई सेल या एक्विजिशन नहीं कर रहे हैं टिकटॉक का, हम टिकटॉक के ट्रस्टेड टेक्नोलॉजी पार्टनर बन रहे हैं। तो पहले ये ओरेकल और टिकटॉक की डील सामने आई और अभी के लिए ये अनाउंसमेंट आ रहा है कि भैया टिकटॉक को यूएस से बैन किया जा रहा है। किस बेसिस पे बैन किया जा रहा है? कि भाई ये जो चाइना की कंपनी है ये अमेरिकन सिटीजन्स के पर्सनल डाटा को चुराएंगी, हमारे डेमोक्रेटिक रूल बेस्ड नॉर्म को तोड़ेंगी, तो हमारे लॉज को इन्फोर्स किया जाए प्रॉपरली, इसलिए इन चाइनीज ऐप्स की जो मिसमैनेजमेंट है इसको रोकना जरूरी है। तो यहाँ पे चीजें थोड़ी कंफ्यूजन में चली गई हैं। अभी टिकटॉक को ओरेकल ने एक्वायर किया या जो भी उसको टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की, वो डील में क्या लिखा है, एग्जैक्टली कितना टिकटॉक को बैन किया जाएगा, ये आगे आने वाले समय में देखा जाएगा। हालांकि ट्रंप पूरी तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि टिकटॉक को बैन कर दिया जाए। यूएस में बात ये चल रही है कि जिस तरीके से इंडिया में टिकटॉक को बैन किया गया है, हम कुछ एक यूनिक तरीका निकालें और टिकटॉक को अक्वायर कर लें या कुछ इस तरीके का कर लें, तो यूएस में खिचड़ी सी पकती नजर आ रही है टिकटॉक को लेके। देखते हैं क्या होने वाला है। हालांकि वी चैट को अभी के लिए संडे को बैन कर दिया गया। फिर बेलारूस की बात आती है। आपको पता है बेलारूस में जो वहां के प्रेसिडेंट है अलेक्जेंडर लुकाशेंको, उनको लास्ट डिक्टेटर बोला जाता है यूरोप का। अभी इलेक्शंस हुए और कहा जाता है कि वो इलेक्शंस रिग्ड थे, फिर से अलेक्जेंडर लुकाशेंको जीत गए। भैया अपोजिशन में सड़क पे उतर आए लोग, जो जो अपोजिशन में मेंबर थे उनको तो पहले जेल में डाल दिया लुकाशेंको ने, बाद में उनकी जो वाइफ थी स्वेतलाना तिखानोव्स्काया, ठीक है ना, इन्होंने एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड किया। ये वीडियो मैसेज बजना शुरू हो गया कहां पे, United Nations Human Rights Council की जब मीटिंग हो रही थी, और इस वीडियो मैसेज में बताया गया कि कैसे मिन्स्क में, जो कि बेलारूस की राजधानी है, वहां पे ह्यूमन राइट्स एब्यूजेस किए जा रहे हैं। अभी जैसे ही ह्यूमन यूनाइटेड नेशंस की ह्यूमन राइट्स काउंसिल की मीटिंग चल रही थी, जैसे ये टेप बजना शुरू हुआ तो वहां पे जो बेलारूस के एम्बेसडर थे यूरी एम्ब्राजेविच, ये खड़े होकर बोले कि इसको बंद कर दो, ये गलत है, ये सही नहीं है। लेकिन बेलारूस के एम्बेसडर की बात नहीं मानी गई। जो United Nations Human Rights Council की प्रेसिडेंट थी एलिजाबेथ टिची फिसलबर्गर, उन्होंने इस मैसेज को पूरा चलने दिया।
तो यहाँ पे बात यह है कि जो अपोजिशन लीडर है स्वेतलाना तिखानोव्स्काया, वो क्या कह रही हैं कि भैया इंटरनेशनल कम्युनिटी का और यूरोपियन यूनियन का ध्यान आना चाहिए इस बात पे कि बेलारूस में कैसे ह्यूमन राइट्स का वायलेशन किया जा रहा है, और कहीं ना कहीं इंटरनेशनल कम्युनिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एक डेमोक्रेटिक सेटअप आए यहाँ पे। जनरल स्टडीज पेपर वन में ये आपको काम आएगा। कंट्री ऑफ ओरिजिन, देखिए इंडिया के अंदर जो भी चीजों को इंपोर्ट किया जाता है, कभी-कभी क्या होता है कि इंडिया ने बहुत सारे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर रखे हैं, जैसे एशियन कंट्रीज के साथ हमने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर रखे हैं। अभी एशियन कंट्रीज में आती हैं आपकी कौन कौन सी countries, Indonesia, Malaysia, Thailand, Singapore, Vietnam. अभी इन एशियन कंट्रीज से जो भी चीजें इंडिया के अंदर आएंगी उनके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी कम लगेगी, बेसिक कस्टम ड्यूटीज कम लगेगी, तो ये सारी ड्यूटीज कम लगेगी। तो होता यह है दोस्तों कि जब भी कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन होता है और एशियन की किसी कंट्री से इंडिया के अंदर कुछ इंपोर्ट आ रहा है तो उस इंपोर्ट के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी कम है। लेकिन होता यह है कि इंपोर्टर्स क्या करते हैं, ये बड़े शाणे होते हैं, ये चाइना से सामान को मंगाते हैं एशियान में और एशियान से इंडिया एक्सपोर्ट कर देते हैं। तो वो चाइना में बना हुआ होता है लेकिन उसको इंपोर्ट ड्यूटी एग्जेम्पशन मिल जाता है इंडिया के अंदर। तो इंडिया ने बोला ये नहीं चल पाएगा। जो सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन, अगर आपने कभी कस्टम्स में सेलेक्ट होके आप जाके डॉक्स पे बैठोगे तो वहां पे इंपोर्ट के लिए एक डॉक्यूमेंट होता है जिसको बोला था बिल ऑफ एंट्री। एक्सपोर्ट के लिए जो डॉक्यूमेंट हो रहा था उसे बोला था शिपिंग बिल, और इंपोर्ट के लिए जो डॉक्यूमेंट होता है उसको बोला था bill of entry. Bill of entry के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का फायदा उठाने के लिए और ड्यूटी एग्जेम्पशन लेने के लिए एक सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन दिखाना पड़ता है। उस सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन में लिखा रहता है कि भैया इस सामान का ओरिजिन कहां से है, और वो सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन जिस कंट्री से वो सामान आ रहा है उस कंट्री की सरकार इशू करती है। अब बात यह है कि सरकार ने यहां पे साफ-साफ बोला, इंडियन गवर्नमेंट ने बोला है कि जो customs administration of rules of origin under trade agreement rules 2020 के हैं, जिसको नोटिफाई किया गया था इक्कीस अगस्त को, जिनको कैरोटर 2020 भी कहा जाता है, ये देखिए यहां लिखे हुए हैं, ये 21 सितंबर से फोर्स में आएंगे। इस रूल के अंदर जो इंपोर्टर्स है इंडिया, उनको सख्त हिदायत दी गई है कि अब आप बिल ऑफ एंट्री में इस बात को मेंशन करवाएंगे कि ये जो गुड आप इंडिया के अंदर एक्सपोर्ट कर रहे हो, जिस पे इंपोर्ट ड्यूटी आप नहीं भर रहे हो, इसका ओरिजिन क्या है। इसका ओरिजिन वही होना चाहिए जो सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन में लिखा हुआ है, और ये इंपोर्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो इस बात को इंश्योर करे कि जहां का सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन है वहीं के वो गुड्स हैं। अगर कुछ भी ये पाया गया कि भाई जहां का सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन है वहां के ये गुड्स नहीं और ये गुड्स कहीं और से आ रहे हैं, तो इंपोर्टर्स के अगेंस्ट एक्शन लिया जा सकता है। क्योंकि फ्रॉड चलता है, फ्रॉड कैसे चलता है कि गुड्स को चाइना से इंपोर्ट किया जाता है एशियान में, एशियान में जो एशियन की गवर्नमेंट एजेंसीज हैं वो करप्शन करके सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन को गलत बना देती हैं और वो certificate of origin custom officials को इंडिया में दे दिया जाता है और कस्टम ऑफिशियल्स उनको पास कर देते हैं।
ठीक है, आजकल तो वैसे भी ट्रेड फैसिलिटेशन के चलते जो इंपोर्टर्स है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए हैं, तो उनसे ज़्यादा सवाल जवाब किए नहीं जाते हैं। लेकिन यहाँ पे इस गवर्नमेंट ने क्लियर कर दिया है कि अब अगर ये पता चला कि जो सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन है और गुड्स ऑफ ओरिजिन को छुपाया गया है, गलत बताया गया, तो इंपोर्टर्स के अगेंस्ट एक्शन लिया जा सकता है। तो ये नोट्स थी आज की दोस्तों, जनरल स्टडीज पेपर टू में काम आएगी। वैसे तो मैंने कोशिश किया था कि जल्दी खत्म करूंगा, पर जल्दी खत्म हो नहीं पाया। Thank you for watching, have a great day, good bye.